हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल कंपटीशन क्रैकर्स में। और दोस्तों, हमारे इस चैनल में हम गवर्नमेंट एग्जाम या कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड लेक्चर्स, इंपॉर्टेंट ट्यूटोरियल्स आपके लिए लाते रहते हैं। तो अगर आप भी किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपीएससी, स्टेट पीएससी, rrb, ntpc, ssc, किसी भी चीज़ की आप तैयारी कर रहे हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम कवर करने जा रहे हैं जीके की एक बहुत ही फेमस बुक जो है जिसका नाम है lucent, ठीक है। तो lucent के हम political science वाले पार्ट को इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं। और जो ये टोटल कोर्स है इसका, ये हमने रखा है 20 आवर्स lucent political science, ठीक है। तो 20 आवर में हम lucent की political science को पूरा का पूरा ख़त्म करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के ज़रिए। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखना दोस्तों, इस कोर्स को ही आप कंप्लीट देखना। और वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगेगी दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों। So without wasting any more time हम शुरुआत करते हैं दोस्तों अपने इस कोर्स को 20 आवर lucent जिसका नाम है, ठीक है। तो इसमें हम कवर कर रहे हैं indian polity एंड constitution, जो कि फोर्थ पार्ट है ऑफ lucent gk. तो आपको पता होगा lucent की जीके हर एक एग्जाम के लिए, कोई भी चाहे छोटे से छोटा एग्जाम हो या बड़े से बड़ा एग्जाम हो, lucent की जीके जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है दोस्तों। तो आप इसको नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं दोस्तों। तो 20 आवर्स में हम ये कोर्स ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। मेक श्योर पूरा देखना ये वीडियो, और अगर ये वीडियो अच्छी लगेगी तो ज़रूर से इसको लाइक करना, क्योंकि तभी हम उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर लेके आएंगे इस लेक्चर का रिएक्शन देख के कि किस तरीके का इसमें रिस्पॉन्स मिलता है या रिएक्शन मिलता है आप लोग का। So without wasting any more time let's start the video. तो दोस्तों थोड़ा बहुत political science को इंट्रोड्यूस कराया गया है आपको यहाँ पर बुक में, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें बताया गया है कि जो ये political science है, ये जो टर्म है ये एक ग्रीक वर्ड से ड्राइव हुआ है, जिसमें कि पॉलीज, जो political science में पॉलीज वर्ड है उसका मीनिंग होता है सिटी एंड स्टेट, ठीक है। उसके बाद जो काम की इंफॉर्मेशन है इसमें वो है कि Georgians in Athens were the first to expound political theory. तो जो पॉलिटिकल थ्योरी देना स्टार्ट किया था वो प्रोटोगोरस एंड जियोर्जियास, ठीक है। तो इन इन्होंने जो है वो पॉलिटिकल थ्योरी को स्टार्ट किया था, ठीक है, जो कि एथेंस के रहने वाले थे। उसके बाद Socrates, Plato and Aristotle continued, ये political science को उन्होंने आगे बढ़ाने का वो करा। तो ये ज़्यादा इन्फॉर्मेशन काम की नहीं है। फिर उसके बाद आता है Aristotle. Finally Aristotle is regarded father of science of political politics in west. अगर हम बात करते हैं वेस्टर्न कंट्रीज की, वेस्टर्न पॉलिटिक्स की, तो Aristotle is regarded as the father, ठीक है, और political science in west. West में political science का फादर एरिस्टोटल को कहा जाता है। जहां तक इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में जो फर्स्ट पॉलिटिकल थिंकर है वो था मनु, ठीक है। मनु की स्टोरी आपने जरूर सुनी होगी। मनु वो जिसने कि वो दशावतार में भी आपने देखा होगा, जो कि मच्छी वच्छी मच्छी को बचाता है और फाइनली वो लॉर्ड विष्णु आते हैं। तो जो मनु था उसने अपनी मनुस्मृति लिखी थी, ठीक है, मनुस्मृति लिखी थी, उसमें उसने पॉलिटिकल थिंकिंग वहाँ पर देखने को मिलती है हमें मनु की, and he he is regarded as the first political thinker of India. बाकी इसमें काम का नहीं, और ये मनुस्मृति उनकी बुक का नाम है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। बाकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ खास इन्फॉर्मेशन नहीं है। फिर उसके बाद लेटर ऑन कौटिल्य, इंडिया की बात कर रहे हैं, इंडियन political science की, तो कौटिल्य चाणक्य का थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन देखने को मिलता है इन इस बुक अर्थशास्त्र, ठीक है। अर्थशास्त्र जो कि आज हमने टर्म दे दिया है इकोनॉमिक्स को, बट जो इनिशियली जो ये अर्थशास्त्र चाणक्य ने लिखी थी, इट वाज बेसिकली एक indian polity की बुक थी ये, ठीक है। इसमें पॉलिटिक्स को ज़्यादा दर्शाया गया था चाणक्य के बारे में, ऐसा नहीं कि इकोनॉमिक्स बिल्कुल नहीं था, इकोनॉमिक्स भी थी, बट उस टाइम पे चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे जो इकोनॉमिक अप्रोच था या पॉलिटिकल अप्रोच था उसको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर दर्शाया गया था अर्थशास्त्र बुक में। तो चाणक्य का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है इन इंडियन पॉलिटिक्स। फिर बात करते हैं in his famous book politics Aristotle, तो एरिस्टोटल हैज असर्टेड, तो ये स्टेटमेंट देखना चाहें तो देख लीजिए, ऐसा पूछेगा नहीं किसी भी एग्जाम में। तो यहाँ पर लिखा है कि जो पॉलिटिक्स जो बुक है, ठीक है, पॉलिटिक्स बुक लिखी थी एरिस्टोटल ने, that's why he is regarded as the father of politics. Politics उनके बुक का नाम भी था एरिस्टोटल की। फिर बात करते हैं हमारे कंट्री इंडिया की, थोड़ा बहुत इंडियन पॉलिटिक्स या इंडिया की पॉलिटिक्स को यहाँ पर डिफाइन करते हैं या उसके स्ट्रक्चर को समझते हैं। तो सबसे पहले India a union of state, ठीक है, इंडिया को क्या कहा गया है, यूनियन ऑफ स्टेट, यानी स्टेट्स का यूनियन, ठीक है। स्टेट्स का यूनियन मीन्स एक स्टेट, दो स्टेट, तीन स्टेट, चार स्टेट्स, ये स्टेट बटे हुए हैं और एक इनका सभी का यूनियन, यानी कि हर एक स्टेट को मिला के बनाया गया एक यूनियन है इंडिया, ठीक है। And it is sovereign, socialist, secular and democratic republic with parliamentary system. तो इंडिया क्या है, एक सोवरेन कंट्री है, सोशलिस्ट कंट्री है, सेक्युलर कंट्री है, डेमोक्रेटिक कंट्री है, रिपब्लिक कंट्री है, और इंडिया में कौन सा सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है, ठीक है। The republic is govern in term of the constitution, तो रिपब्लिक जो है वो गवर्न करता है हमारा constitution, ठीक है। और constitution कब अडेप्ट किया गया था, constitution अडेप्ट किया गया था नवंबर 26 1949, और फोर्स में या इम्प्लीमेंट जब किया गया था वो था 26 जनवरी 1950। तो यहाँ से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए बन जाता है दोस्तों कि अगर वहाँ एग्जाम में पूछा जाता है कि constitution को कब अडॉप्ट किया गया, तो उसमें आप लिखेंगे नवंबर 26 1949, और कब इसको एग्जिस्टेंस में लाया गया या कब इसको फोर्स किया गया, तो ये है 26 जनवरी 1950। तो यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं और बहुत लोग गलत करके आते हैं, ये चीज़ आप अपनी गांठ बात के अपने दिमाग में रख लीजिए दोस्तों। ऑलराइट, फिर चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट में खास है जो constitution है वो इंडिया को एक फेडरल स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है।
with unitary feature. Federal structure में क्या होता है कि जो पावर होती हैं वो डिवाइडेड रहती हैं दोस्तों, डिसेंट्रलाइजेशन रहता है, स्टेट्स के पास भी पावर रहती हैं और सेंट्रल के पास भी पावर रहती हैं, लेकिन इंडिया में यूनिटरी फीचर है। यूनिटरी फीचर मीन्स कि ज़्यादा पावर जो है वो यूनियन की तरफ यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को मिली हुई है, ठीक है, यूनि-, यूनियन की तरफ टिल्टेड है इंडिया का फेडरल स्ट्रक्चर। फिर है the president of India is the constitutional head of executive of the union. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि जो एग्जीक्यूटिव, जो एग्जीक्यूटिव कॉन्स्टिट्यूशनल हेड या हम नॉमिनल हेड भी जिसको हम कहते हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल या नॉमिनल हेड जो होता है हमारी एग्जीक्यूटिव बॉडी का, हमारी गवर्नमेंट का, वो होता है president. Whereas the real power lies in prime minister. जो असली शक्ति होती है वो प्रधानमंत्री के पास होती है, लेकिन इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड, संवैधानिक जो हेड है या हम कह सकते हैं जो नॉमिनल हेड है वो प्रेसिडेंट होता है, और जो रियल हेड होता है वो, वो होता है प्राइम मिनिस्टर। ऑल राइट, तो इतनी चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट थी। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकता है कि कौन जो है इंडिया का नॉमिनल हेड रहता है, तो आप उस समय सीधा प्रेसिडेंट कर लेंगे, और रियल हेड एग्जीक्यूटिव पूछा जाता है तो प्राइम मिनिस्टर कर लेंगे। फिर है यहाँ पर आर्टिकल 74(1, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी इंपॉर्टेंट है, अगर आपने नोट्स बना रहे हैं तो ये चीज़ें जो मैं इंपॉर्टेंट कह रहा हूँ उनको आप लिख लीजिएगा। तो आर्टिकल 74 का फर्स्ट पार्ट में ये चीज़ दिया गया है that there shall be a council of minister with prime minister, uh, as its head to aid and advise the president, ठीक है, who shall exercise his function. तो आपको दोस्तों पता होगा कि कोई भी एग्जीक्यूशन, कोई भी एग्जीक्यूशन होता है, कोई भी कानून पारित होता है, तो फाइनली उसमें प्रेसिडेंट के एसेंट लिए जाते हैं, प्रेसिडेंट के सिग्नेचर होते हैं, और उसके बाद लिखा जाता है in the name of president, ठीक है, उसमें प्रेसिडेंट के साइन होते हैं और ये बताया जाता है कि प्रेसिडेंट द्वारा उसको पारित किया गया है। लेकिन एक्चुअल में जो वो पारित किया जाता है वो किया जाता है बैकग्राउंड में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स द्वारा, ठीक है, मिनिस्टर्स की काउंसिल जिसके की हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो हेड होता है हमारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो है वो इलेक्शन के थ्रू जो है वो पहुँचते हैं कैबिनेट में, ठीक है, कैबिनेट में पहुँचते हैं, और यही लोग क्या करते हैं, डिसीजन लेते हैं, यही लोग जो हैं, अ, डिसीजन लेते हैं और, अ, प्राइम मिनिस्टर के साथ यही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो डिसीजन लेते हैं, और फाइनली प्रेसिडेंट का काम है उसको अप्लाई करना, because president is the nominal head या कॉन्स्टिट्यूशनल हेड, ठीक है। तो कोई भी कानून पारित होता है तो in the name of president होता है। फिर थर्ड पॉइंट है the council of minister is collectively responsible for house of people Lok Sabha. यार एक चीज़ आप याद रखना कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ये पूछ सकता है एग्जाम में कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है ये कौन से आर्टिकल के थ्रू बनाया जाता है, तो इसको है आर्टिकल 74(1 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। फिर है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है रिस्पॉन्सिबल रहता है हाउस ऑफ लोकसभा, लोकसभा के लिए, हाउस ऑफ पीपल के लिए, Similarly in states governor is head of executive, ठीक है। अब जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनाई गई है वो आंसरेबल होती हैं लोकसभा को, ठीक है, लोकसभा में उनसे सवाल जवाब किए जाते हैं। और सिमिलरली ऐसे ही जो है जैसे वहाँ पर प्रेसिडेंट जो था मेन हेड था पूरी कंट्री का, अगर हम स्टेट की बात करते हैं तो सेम टाइप का नॉमिनल हेड होता है गवर्नर, और जो मेन पीछे से बैकग्राउंड फंक्शनिंग करते हैं वो करते हैं council of ministers with chief minister, ठीक है, सीएम और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रहते हैं, ठीक है, नीचे स्टेट की असेंबली में वो जो है मेन फंक्शन करते हैं, और फाइनली जो पारित होता है आदेश कोई भी वो गवर्नर के नाम पे होता है। तो रियल एग्जीक्यूटिव पावर जो है वो चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में रहती है, जो कि इलेक्टिव हेड होते हैं। फिर है the council of minister of state is responsible to legislative assembly. जैसे आ, अगर हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्रधानमंत्री रहते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं या आंसरेबल होते हैं to Lok Sabha. Similarly council of minister जो स्टेट वाले होते हैं वो लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं या वहाँ उनकी आंसरेबिलिटी होती है। फिर अगला पॉइंट है the constitution distribute legislature power between parliament and state legislature. तो जो constitution है उसने दोनों को कुछ संवैधानिक पावर दी हुई हैं, पार्लियामेंट को भी और स्टेट लेजिस्लेचर को भी, और लेकिन जो रेजिडुअल पावर्स होती हैं वो पार्लियामेंट के पास होती हैं, ज़्यादा पावर्स जो है वो पार्लियामेंट के पास होती हैं, और स्टेट लेजिस्लेचर को भी जो है बहुत सारी पावरें दी गई हैं, इसीलिए इंडिया का फेडरल स्ट्रक्चर है। ऑलराइट, लेकिन जो पावर है to amend the constitution it vest only in parliament. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए बन जाता है, अगर आप नोट कर रहे हैं तो कर लीजिए कि the power to amend constitution vest in parliament only, ठीक है। तो पार्लियामेंट में ही इतनी ताकत है कि वो जो संविधान है उसको क्या कर सकता है, अमेंड कर सकता है। कोई भी स्टेट लेजिस्लेचर चाहे किसी भी स्टेट का हो वो पार्लियामेंट को नहीं जो है बदल सकता है, अमेंड नहीं कर सकता है। सिर्फ लोकसभा राज्यसभा से ही जो है पार्लियामेंट को अमेंड करना पॉसिबल होता है, ठीक है। फिर चलते हैं थोड़ा सा आगे। The constitution has provision of independence judiciary, comptroller, auditor general, public service commission and chief election commission. तो ये कुछ ऐसे ऑफिसेस हैं या डिपार्टमेंट हैं जिनको कि इंडिपेंडेंट रखा गया है, इनका गवर्नमेंट से कोई भी रिलेशन नहीं होगी या जो पावर में जो अथॉरिटी है उससे कोई इनका मतलब नहीं होगा। ये इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं और वो इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं judiciary, comptroller, auditor general, public service commission जिसकी कि आप अगर तैयारी भी कर रहे होंगे कुछ लोग, और चीफ इलेक्शन कमीशन। तो इनका जो है वो गवर्नमेंट अथॉरिटी से कोई संबंध नहीं रहता है, ये खुद में इंडिपेंडेंट बॉडीज हैं, ठीक है।
फिर चलते हैं, यहाँ पर थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन दिया गया है, country name, Republic of India, Bharat गणराज्य और government time, social sovereign socialist, ये चीज़ें। तो I hope कि ये सब आपको पता होगा। यहाँ पर ये स्टेट वगैरह ये चेंज हो चुके हैं, पुरानी बुक है इसलिए इसको स्किप कर लेना। और फिर चलते हैं थोड़ा नीचे तक, फिर है इंडिपेंडेंस, constitution और ये ठीक है, तो ये आप पढ़ सकते हैं, खास इसमें इंफॉर्मेशन ऐसी कुछ खास लगी नहीं मुझे, ठीक है। फिर है constitution. Constitution is the functional law of a country, ठीक है, which is which have the fundamental principle on which the government और governance will be based, ठीक है। तो constitution क्या होता है? constitution एक ऐसी बुक रहती है या आप कह सकते हैं एक ऐसा कानून, फंडामेंटल लॉ रहता है जिसके अकॉर्डिंग जो है कंट्री क्या करती है, वर्क करती है। रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं constitution में जिसके अकॉर्डिंग कंट्री को वर्क करने का होता है, ठीक है। जिस जैसे कोई भी गेम होता है हमारा, उसमें हम रूल्स एंड रेगुलेशन बनाते हैं कि इस खेल को ऐसे खेलना है, तो इसी तरीके से देश को चलाने के लिए भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए हैं जो कि मेंशन्ड होते हैं हमारे constitution में और उसी के हिसाब से हमारा देश गवर्न होता है या चलता है, ठीक है। फिर यहाँ पर थोड़ा बहुत constitution की खास बात बताई हुई है that with exception of United Kingdom UK almost all democratic country possess a written constitution. तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए बन जाता है दोस्तों, अगर आप नोट कर लें तो यूनाइटेड किंगडम को हम अगर छोड़ दें तो ऑलमोस्ट सभी डेमोक्रेटिक कंट्रीज के पास रिटर्न constitution है। रिटर्न constitution मीन्स लिखित संविधान है। और अगर हम बात करते हैं इंडिया की, तो India is the largest means largest democratic country भी है इंडिया, और लार्जेस्ट रिटर्न constitution भी इंडिया का ही है। तो ये आप इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लो कि सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है और इसी के साथ साथ सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक देश भी भारत है। और यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके, ब्रिटेन ऐसा देश है जहां पर रिटर्न constitution नहीं है, जबकि वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पर देखने को मिल जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर आ जाता है our constitution, और present constitution is constitution of India is framed and given to themselves by the people of India and was accepted by Constitutional Assembly on 26 November 1949 and full operation from 26 जनवरी 1950, ठीक है। तो ये constitution की थोड़ा बहुत खासियत इसमें बताई गई है कि constitution में जो मेन पावर है it lies on people of India, ठीक है। हम भारत के लोग, पहली अगर आप देखेंगे प्रियम्बल तो आपको यही देखने को मिलेगा, और पहला पार्ट प्रियम्बल ही है constitution का, उसमें ही पहले लाइन लिखी हुई है हम भारत के लोग, ठीक है। तो जो मेन पावर है वो भारत के लोगों में, ठीक है, लोगों को दी गई है। People are the main power of the constitution, ठीक है। और उसके बाद थोड़ा बहुत कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के बारे में बताया गया है कि एडॉप्टेड कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली द्वारा हमारा constitution को एडॉप्ट किया गया 26 नवंबर 1949 में, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। और इन्फोर्स हुआ 26 जनवरी 1950 से, जिसको कि हम आज गणतंत्र दिवस के रूप में या रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं, ठीक है। और जब यहाँ पर बताया गया है कि जब constitution was originally adopted has 22 parts, 395 articles and 8 schedules. तो ये भी इम्पोर्टेंट है, आप नोट कर रहे हैं तो कर लीजिएगा कि जब ओरिजिनल constitution आया था, पहली बार कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली ने constitution को बना के जो है इम्प्लाई इम्प्लीमेंट किया था उसका 26 जनवरी 1950 में, तो उस संविधान में, हमारे संविधान में ओरिजिनली में 22 पार्ट थे, तीन सौ पचानबे आर्टिकल्स थे और 8 शेड्यूल्स थे, ठीक है। तो आजकल ये चीज़ चेंज होते रहती है, 12 शेड्यूल्स हैं और इसी तरीके से जो आर्टिकल्स हैं वो बदलते रहते हैं, कुछ अमेंडमेंट होते रहते हैं, कुछ आर्टिकल्स को हटा दिया गया है और इसी तरीके से पार्ट्स भी जो है वो बढ़ा दिए गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो इनिशियल में थे 22 पार्ट थे, तीन सौ पचानबे आर्टिकल थे और 8 शेड्यूल्स थे। उसके बाद एड ऑन जो है इसमें करते गए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है its present form is text is as amended from time to time, time to time amendment होते रहते हैं और constitution को अमेंड करना बहुत ज़्यादा हमने टफ नहीं कर रखा है, इसीलिए हम कहते हैं दैट इंडिया का constitution के फ्लेक्सिबल constitution है, इसमें अमेंड करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अनलाइक यूएसए, यूएसए के constitution में अमेंडमेंट करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और बहुत कम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आप देखने को मिलेंगे आपको यूएसए के constitution में, ठीक है दोस्तों। तो आज की ये वीडियो दोस्तों एक डेमो वीडियो थी आप सभी के लिए, दिखाने के लिए कि lucent की जनरल नॉलेज में हम किस तरीके से कवर करने वाले हैं विद इन 20 आवर्स लेक्चर, ठीक है। तो ये इसका पहला लेक्चर है दोस्तों, डेमो लेक्चर भी आप इसको कह सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हमारा ये कोर्स आगे चलने वाला है, किस तरीके से आपको चीज़ों को समझाया जाएगा। तो अब आप क्लियरली देख सकते हैं कि आपको चीज़ें समझ में आई या नहीं आई दोस्तों। तो ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आपको हमारे लेक्चर्स को फॉलो करना है या नहीं। अगर आपको लगता है हाँ ये वीडियो अच्छी थी और अ, काम की इन्फॉर्मेशन हमें बताई गई जो कि हमारे लिए हेल्पफुल होगी एग्ज़ाम में, तो इस वीडियो को ज़रूर से आप लाइक कर देना। जितना आप लाइक करेंगे उस हिसाब से हमें पता चलेगा कि अ, कितना जो है इस कोर्स को रिस्पॉन्स मिल रहा है अच्छा, और उस हिसाब से हम फटाफट इसमें वीडियोस ऐड करते जाएंगे। और अगर आपको लगता है कि नहीं यहाँ सिर्फ टाइम वेस्ट हो रहा है, इससे बेटर हो सकता है यहाँ पर, तो आप सीधा से वीडियो को डिसलाइक कर लीजिएगा, ठीक है। और इससे हमें पता चल जाएगा कि इस कोर्स में अब ऐड ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, इसको यहीं पर ही डंप कर देंगे। तो आपके लाइक डिसलाइक के रेशियो पे ही सब कुछ डिपेंड करता है दोस्तों। अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा तो जल्दी से हम जो है इसको डालते रहेंगे इसमें वीडियोस, और 20 आवर्स में आपकी lucent की political science को हम ख़त्म कर देंगे, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो अब आप देख लीजिए कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं या किस तरीके से मैं समझा रहा हूँ, वो चीज़ मेन है आप लोगों के लिए, ठीक है दोस्तों। और इसी के साथ साथ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो कभी भी आपके लिए डाली जा सकती है। और जो सब्सक्राइब के बगल में नोटिफिकेशन बेल आती है उसको ज़रूर से ऐड कर देना, ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आए आपकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप फटाफट से उस वीडियो को देख लें, फटाफट से नेक्स्ट लेक्चर को देख लें, ठीक है दोस्तों। और बाकी शेयर कर देना इस, इस वीडियो को और दोस्तों के साथ, चाहे किसी भी गवर्नमेंट की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, lucent gk जो है बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, तो आप इसको शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी जो है इसका प्रॉफिट ले सकें, वो भी जो है चीज़ों को अच्छे से समझ सकें, ठीक है दोस्तों। तो आप शेयर भी कर लीजिएगा। और इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही देखते हैं दोस्तों। Thank you for watching the video, meet you in next lecture, thank you.